नमस्कार, प्रणाम। आप सभी सहारा पीड़ितों एवं जमाकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो में आपके अपने YouTube channel information with PK पर। मैं हूँ पिंकू कुमार प्रजापति और आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन विद PK. हमारे जितने भी सहारा के जमाकर्ता बंधु हैं, काफ़ी दिनों से आप लोग sahara india भुगतान के मामले को इंतज़ार में रखते हुए लगातार वीडियो देख रहे हैं। आज का जो वीडियो आप सभी के समक्ष आने वाला है, काफ़ी इम्पोर्टेंट जानकारी है। जैसा कि आप लोगों ने हमारी वीडियो का थंबनेल और टाइटल देख ही लिया होगा, उसी के अकॉर्डिंग वीडियो रहने वाला है। दोस्तों, सहारा प्रबंधन की तरफ से एक लेटर जारी किया गया। ये लेटर 5 अप्रैल 2024 को जारी किया गया, लेकिन ये पत्र जो है वायरल हुआ है 7 अप्रैल को, यानी कि कल की डेट में वायरल हुआ था। लेकिन दोस्तों, कल मुझे किसी आवश्यक कार्य के कारण इस पत्र की जानकारी आप सभी को मैं शेयर नहीं कर पाया, इसके लिए मैं आपसे क्षमा माँगता हूँ। खैर, जो इम्पोर्टेंट जानकारी है इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा। हमने प्रीवियस कई वीडियो में आप सभी को बताया कि सहारा सही राह पर चल रही है और सहारा में कई नए कर्मचारियों की नियुक्ति की जा रही है, उसका जिक्र मैंने कई वीडियो में किया, लेकिन कुछ लोगों ने निगेटिव, निगेटिव कमेंट्स किया। खैर, मैं उनसे कुछ भी कहना नहीं चाहता हूँ, कोई बात नहीं है, आपने जो भी कमेंट किया है कोई बात नहीं। लेकिन अब जो मैं जानकारी आप सभी को देने वाला हूँ सहारा संबंधित निवेशकों के लिए, माननीय प्रबंधन समिति ने जो एक लेटर जारी किया है, ये लेटर कहाँ से जारी किया गया है? कमांड कार्यालय, सहारा भवन, कपूरथला कॉम्प्लेक्स, लखनऊ। दिनांक इसकी 5/4/2024 यानी 5 अप्रैल 2024 को ये पत्र जारी किया गया sahara india के हेडक्वार्टर से, जिसमें सिग्नेचर हैं ओपी श्रीवास्तव के। ये पत्र शायद आपको इस पत्र की जानकारी भी मिल चुकी हो, लेकिन इसके कुछ आवश्यक जो कार्य हैं, आवश्यक जानकारी है, उसकी फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे। क्या इस पत्र की खासियत है, क्या इसके विषयांतर्गत बताया गया है, आप लोगों के भुगतान हेतु जो जानकारी दी गई है उसकी जानकारी इसमें बताएंगे। तो प्लीज़ चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हो, पहली बार विजिट किए हों, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि सहारा से आने वाली वो हर प्रकार की अपडेट आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो इसलिए आप फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो को अभी ही लाइक कर दें। आपका एक लाइक और सब्सक्राइबर हमारी मेहनत और मोटिवेशन के लिए बेहद ज़रूरी होता है। खैर, हम आपका कीमती समय न वेस्ट करते हुए सीधे अपने मेन टॉपिक पर चलते हैं और यहीं से वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सहारा बंधु, जैसा कि हमने बता ही दिया है, सहारा कमांड कार्यालय, सहारा भवन, कपूरथला कॉम्प्लेक्स, लखनऊ, वहाँ से ये पत्र जारी किया गया है 5 अप्रैल 2024 को। उसी की जानकारी आप सभी को हम दिखाने जा रहे हैं, बताने जा रहे हैं। सभी सहारा संबंधित निवेशकों के लिए, जो भी हमारे सभी सहारा संबंधित निवेशकगण हैं, उनके लिए माननीय प्रबंधन समिति ने श्री अली अहमद जैदी को कोऑपरेटिव को जिम्मेदारियाँ सौंपने का निर्णय लिया है। सभी सहारा निवेशक बंधुओं को जो है माननीय प्रबंधन समिति ने श्री अली अहमद जैदी को कॉरपोरेट को जिम्मेदारियाँ सौंपने का निर्णय लिया है। यानी एक नई नियुक्ति पर मोहर लगने वाली है, लग गई है एक नई नियुक्ति पर, जिसका जिक्र मैंने कई वीडियो में किया। आप सभी को बताया कि सहारा में नए कर्मचारियों की नियुक्ति की जा रही है, वो भी अलग-अलग पदों के अनुसार, अलग-अलग पदों पर उनकी नियुक्ति की जा रही है। आखिर ये नियुक्ति क्यों की जा रही है, इसका अंदाज़ा यही लगाया जा रहा है। जितने भी हमारे जैसे निवेशक बंधु हैं और कार्यकर्ता बंधु हैं, बहुत से यूट्यूब चैनल के जो यूट्यूबर्स हैं जानकारी देने वाले, यही कल्पना कर रहे हैं कि सहारा का जो भुगतान है सहारा के माध्यम से ही होगा, चाहे जब होगा। अभी चुनाव है, कुछ दिन के बाद चुनाव समाप्त हो जाएगा, तो भुगतान जो है कार्यालय के माध्यम से ही होना चाहिए। आगे देखते हैं क्या है। अली अहमद जैदी विभागों के कार्यकर्ताओं और प्रभागी मानव संसाधन विकास टीमों के साथ कॉरपोरेटिव को मानव विकास संसाधन के साथ कामकाज को सुचारू रूप से सुनिश्चित करेंगे। ये निर्णय प्रबंधन समिति ने लिया और इसी के हिसाब से इनको नियुक्त किया। व्यक्तियों, सॉरी, हमने आप सभी को प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि सहारा में नए कर्मचारियों की नियुक्ति जो है की जा रही है, वो भी पदों के अनुसार। सहारा अपनी सही राह पर चल रही है। इससे आपको आज कंफर्म ही हो गया कि सहारा का भुगतान संभव हो सकता है, चाहे जिस दिन भी हो। अभी हम लोगों का बुरा वक्त चल रहा है, चुनाव का माहौल है, सरकार नहीं सुन रही है, किसी न किसी प्रकार से हम लोगों का भुगतान तो होगा ही। जो sahara india के हेड क्वार्टर से ये पत्र आया हुआ है, इसमें सिग्नेचर दिखाए गए हैं ओपी श्रीवास्तव के। ओपी श्रीवास्तव, ये पत्र शायद 5 अप्रैल को मैंने बताया है जारी किया गया था, लेकिन इसकी जो वायरल तिथि है या कह लें वायरल हुआ है, जब तक लोगों के पास पहुंचा है तो ये 7 अप्रैल को पहुंचा।
ये कमांड कार्यालय सहारा भवन कपूरथला कॉम्प्लेक्स लखनऊ से ये पत्र जारी किया गया। दोस्तों, मैंने हर एक जानकारी आप सभी को इस छोटे से प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी को दी, जिसमें हर एक प्रकार की जानकारी दी। आप लोगों ने सुना होगा, मैं निष्पक्ष जो है इस पर वीडियो बनाता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं किसी के पक्ष से वीडियो बना रहा हूँ, ऐसा नहीं। जो भी जानकारी मिलती है, चाहे सहारा रिफंड पोर्टल की हो, चाहे सहारा कमांड ऑफिस से आई हो जानकारी, या कहीं से भी आई हो, और मैं हर एक बात आप सभी को शेयर करता हूँ। कहीं कहीं जो निवेशकों का दर्द होता है, किस प्रकार से अपनी आवाज़ें उठाते हैं, उनकी भी जानकारी आप सभी को इस चैनल के माध्यम से शेयर करता रहता हूँ। तो हमने सोचा इसकी जानकारी आप सभी को पहुँचाएँ, ताकि आप सभी को मालूम हो कि सहारा का भुगतान कब से मिल सकता है। दोस्तों, चुनाव के बाद तो हम लोगों का भुगतान संभव ही हो सकता है, ये सौ में सौ परसेंट आस लगाए बैठे हुए निवेशक बंधु और कार्यकर्ता बंधु भी। इसीलिए नए नए कर्मचारियों की नियुक्ति की जा रही है अलग अलग पदों पर, जो भी रीजनल पद हो और जो भी पद हो उन पर जो है नियुक्ति की जा रही है। तो हमने सोचा आज के इस वीडियो में यही सब आप सभी को शेयर करूं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखें और आप लोग भुगतान किस प्रकार लेना चाहते हैं ये भी ज़रूर लिखें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।